हेलो फेंड, स्वागत करते हूं अपने चैनल में आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हो ECR और Non-ECR में क्या डिफरेंस होते हैं इदिके दोनों पास्पोर्ट होते हैं इंडिया में दो टाइप के ही पास्पोर्ट बनते हैं ECR और Non-ECR तो सबसे पहले हम जान लेते ही ECR पास्पोर्ट किसे बोलते हैं देखिए ECR जो पास्पोर्ट होता है इसके अंदर ना अगर आपके पास 10th के मार्क्सित नहीं है अगर आप educated नहीं हो तो आप ECR कैटिगरी में fall करते हो पास्पोर्ट बनवाने टाइम अगर आप पास्पोर्ट अपलाई करते हो अगर वहाँ पर आपके पास्पोर्ट पर किस टैंप मिलेगा उस पर लिखा होगा ECR पास्पोर्ट और देखिए ECR पास्पोर्ट में बहुत सारी चीजे और included हैं जैसे कि मैं आपको बता दूँ ECR पास्पोर्ट अगर आपके पास है तो आपको immigration करवाना पड़ेगा अब क्या होता है immigration चेक जो होता है टाइप की verification होता है क्योंकि ECR जो होते हैं लोग यही समझते हैं कि पढ़े लिखे नहीं होते तो उनकी job security के लिए immigration कराया जाता है और देखा जाता है कि अगर आपको कोई job मिल रही है बाहर तो आपको मतलब आपको कर पाऊगा नहीं कर पाऊगा पूरा security check-up होता है तब फिर आपको immigration करने के बाद आपको फिर allow होता है कुछ-कुछ countries होती हैं जैसे मैं आपको होते हैं इसके अंदर बस कुछ फर्क नहीं है ECR non-eCR से इतना फर्क है ना कि ECR passports में आपको 10th की mark seat नहीं यह लेवल है लेकिन non-eCR passports वगर आपको 10th की mark seat है तो आप किसी भी country में जा सकते हैं without any immigration verification क्योंकि आप पढ़े लिके हो आप कहीं भी जाओगे तो आपके बस skills होगी आप पढ़े लिके हो आप जानते हो मुझे क्या job मिलने वाला है वहाँ पर इसलिए security की जहत नहीं पढ़ती है non-eCR में अगर आपके पासपोर्ट पर एक कोई भी चाहिए stump नहीं होगा वहाँ पर कुछ भी लिखा नहीं होगा आपको जाने के लिए immigration कराना पड़ता है वर्क के लिए बाके इंद में कोई difference नहीं है in future अगर आपको non-eCR to non-eCR आपको कराना है पासपोर्ट तो उसके लिए भी आप करा सकते हो कोई दिक्कत नहीं है बस आपको reapply कराना पड़ेगा और आपको वहाँ पर लिखना होगा कि yes I fall in non-eCR category और उसके बाद अपना 10th की market आपको देना पड़ेगा अगर आपको वीडियो पसेद है तर like and subscribe कर देना मिलते है नेक्स वीडियो में